नमस्कार दोस्तों, जो बीत गया उस पर विलाप कैसा, जो है उस पर अहंकार कैसा, और जो आने वाला है उसका मोह कैसा। नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel KB Rashifal में। आज हम बात करने जा रहे हैं कुंभ राशि वालों की। कुंभ राशि वालों का 29 दिसंबर दिन गुरुवार कैसा रहने वाला है, उन्हें आने वाले समय किन किन चीजों से सावधान रहना होगा और कुंभ राशि वालों को आने वाले समय में वो कौन कौन सी खुशखबरियां मिलने वाली है। तो दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कुंभ राशि वालों का पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, उनका बिजनेस व्यापार कैसा चलेगा, उनका प्रेम संबंध कैसा रहेगा और साथ ही साथ उनका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में आज का संपूर्ण राशिफल बताएं। अगर दोस्तों आपकी भी कुंभ राशि है तो इस वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों आज गुरुवार है, साईनाथ महाराज का दिन है। दोस्तों कमेंट में ओम साईनाथ महाराज जरूर लिखना। दोस्तों वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सिलेक्ट करें। अब बात करते हैं दोस्तों आज के पंचांग की। आज का पंचांग है 29 दिसंबर 2022, दिन गुरुवार। आज की तिथि है सप्तमी। आज का नक्षत्र है पूर्व भाद्रपद नक्षत्र। पक्ष चल रहा है शुक्ल पक्ष। दोस्तों आज सूर्यदेव उदय होंगे सुबह छह बज के अंठावन मिनट पे, सूर्यदेव अस्त होंगे शाम पांच बज के तैतीस मिनट पे। दोस्तों आज का शुभ समय सुबह दस बज के उनचालीस मिनट से दोपहर बारह बज के बीस मिनट तक रहेगा। अगर दोस्तों कोई शुभ काम करना है तो इसी समय करें, आपके लिए शुभ रहेगा। और साथ ही साथ आज का अशुभ समय दोपहर एक बज के पैंतालीस मिनट से दोपहर दो बज के अंठावन मिनट तक। दोस्तों आज आपका लकी नंबर है दो और लकी कलर है हरा। अब बात करते हैं दोस्तों आज के चाणक्य नीति ज्ञान के बारे में। चाणक्य जी कहते हैं, धन के मामले में मान लें ये कीमती सलाह, कभी नाराज नहीं होगी लक्ष्मी माँ। जी हाँ दोस्तों, सर्वप्रथम है परिवार में प्रेम। दोस्तों रिश्ते में कभी पैसा नहीं आना चाहिए, क्योंकि रिश्तों की तुलना जब भी पैसों से होती है वहां दरार आना तय है। नंबर दो, अहंकार से दूर रहे।
मां लक्ष्मी को बहुत चंचल माना गया है। जो धन का अहंकार करते हैं वह बहुत जल्द कंगाली की कगार पर आ जाते हैं। नंबर तीन, कमाई का तरीका। दोस्तों, पैसे के पीछे कभी ना भागे। ईमानदारी और मेहनत से की गई कमाई लंबे समय तक फायदा पहुंचाती है। वहीं अनैतिक कार्य करके कमाया गया धन ज्यादा दिनों तक नहीं टिकता। तो दोस्तों, आज का चाणक्य नीति ज्ञान आपको पसंद आया तो एक लाइक जरूर कर देना। अब बात करते हैं दोस्तों आज के कुंभ राशि फल के बारे में। कैसा रहेगा आपका आज का दिन, आइए जानते हैं। तो दोस्तों, आपका सबसे बड़ा सपना हकीकत में बदल सकता है, लेकिन अपने उत्साह को काबू में रखें, क्योंकि ज्यादा खुशी भी परेशानी का सबक बन सकती है। आज सिर्फ बैठने की बजाय कुछ ऐसा कीजिए जो आपकी कमाई में इजाफा कर सके। अपने जीवन साथी के साथ बेहतर समझ जिंदगी में खुशी और सुकून अथवा समृद्धि लाएगी। आपके प्रिय के कड़वे शब्दों के कारण आपका मूड खराब हो सकता है। दोस्तों, तब तक कोई वादा ना करें जब तक कि आप पूरी तरह उसे पूरा करने में सक्षम ना हो। आज के दिन में आप बहुत व्यस्त रहेंगे, लेकिन शाम के वक्त अपने मनपसंद कामों को करने के लिए आपके पास पर्याप्त समय होगा। जरूरत के वक्त आपका जीवन साथी आपके परिवार की अपेक्षा अपने परिवार को ज्यादा तरजीह देता हुआ नजर आ सकता है। साथ ही आपको बताएं दोस्तों, आज कुछ ऐसी घटनाएं हो सकती हैं जो आपके प्रेम जीवन को प्रभावित करेंगी। साथ ही आज कुछ नई संभावनाएं आपको मिलने वाली है। बेहतर समय का सम्मान करें। आज अचानक ही ऐसे लोगों से मुलाकात होगी जो कि आपकी उन्नति में सहायक रहेंगे। विद्यार्थियों को इंटरव्यू अथवा कैरियर संबंधी किसी गतिविधि में सफलता मिलने की पूरी संभावना है। इस समय आराम और सुस्ती की इच्छा को अपने ऊपर हावी न होने दे। लक्ष्य हासिल करने के लिए अथक प्रयासों की भी आवश्यकता है। अपने ऊपर काम की उतनी ही जिम्मेदारी लें जितनी कि आप आसानी से निभा सकें। कारोबार में समय अनुसार अपने निर्णयों और योजनाओं को अंजाम देना बेहद आवश्यक है। दोस्तों, अपने स्टाफ की गतिविधियों को नजरअंदाज ना करें, क्योंकि छोटी सी गलती से बड़ा नुकसान भी हो सकता है। दाम्पत्य संबंधों में मधुरता और प्रेम बना रहेगा।
प्रेम संबंधों को विवाह हेतु पारिवारिक स्वीकृति मिलने से मन प्रसन्न रहेगा। साथ ही आपको बताएं दोस्तों, ध्यान रहे, रोमांस में आई समस्याएं आपके रिश्ते में दूरियां ला सकती हैं। गलतफहमियां होना बहुत ही सामान्य, बस उन्हें जल्दी दूर कर लें। आप जानते हैं कि आपके महबूब को आपकी फिक्र है और वो हर तरह से आपकी मदद करना चाहता है। दोस्तों या भाई बहन की कंपनी आज आपको राहत पहुंचाएगी। आप रोमांस में माहिर हैं, फिर चाहे वो कुछ नया सीखने की चाह हो या प्यार में रत होना, हर जगह आपको सफलता मिलेगी। बस अपने दोस्तों की बातों को सुने और उन्हें समझने का प्रयास करें। आप दोनों इस गुलाबी और प्रणयशील माहौल में एक खास रिश्ते की शुरुआत करने वाले हैं जो आपके दिन को उल्लासपूर्ण बना देगा। साथ ही आपको बताएं, पिछले सप्ताह के व्यस्त कार्यक्रम से थोड़ी राहत मिलेगी जो बेहद अच्छी रहेगी। कुछ अनअपेक्षित निजी मुद्दे आपके सामने आ सकते हैं, उनसे आपको आश्चर्य तो जरूर होगा, लेकिन आप संतोषजनक तरीके से उन्हें संभालने में कामयाब रहेंगे। अब बात करें दोस्तों आपके लव लाइफ की, आपका प्रेम जीवन कैसा रहेगा, आइए जानते हैं। तो दोस्तों, जीवन के अन्य पहलुओं से बाहरी तनाव और कार्य का तनाव आपके रिश्ते की स्थिति को प्रभावित करेगा। अगर आप अपने रिश्ते की अहमियत को समझेंगे और अपने कार्य क्षेत्र और अपने रिश्ते को अलग-अलग रखेंगे तो काफी हद तक इस तूफान का आप आसानी से सामना कर लेंगे। आपका साथी आज काफी हद तक एक सहायक की भूमिका में आपके लिए खड़ा रहेगा, लेकिन इस तथ्य और अपने साथी की उपयोगिता को जानने में आपको काफी लंबा समय लग जाएगा। अब बात करें दोस्तों आपके आज के व्यापार और कैरियर की, तो दोस्तों आपकी वित्तीय स्थिति में लगातार वृद्धि दिख रही है और आगे भी इसमें सुधार की संभावना है, परंतु आप ऐसा महसूस करेंगे कि आपके नियंत्रण से परे स्थितियां आपकी उत्पादकता और काम करने की क्षमता को प्रभावित कर रही है, लेकिन आपका डर निराधार है। यहां तक कि आपके वरिष्ठ अधिकारी इस चीज को समझते हैं और आपके हालातों के साथ हमदर्दी भी रखते हैं एवं आपके काम में समर्थन भी करेंगे।
सहयोगी भी आज आपका बेहद ही सहयोग करेंगे। तो दोस्तों, ये था आज का कुंभ राशि का राशिफल। रोज की कुंभ राशि देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑल पर सिलेक्ट करें। आपका दिन शुभ हो। नमस्ते दोस्तों, राधे कृष्णा।